जैहिन, मैं राशी कपूर, आयनन टुडे में आप सबका स्वागत है बढ़िंगे आज की सूपर फास टॉप नाइम खबरों के मॉंबे हाई कोट में मंगलवार को महाराज के ग्रह मंत्री अनल देशमुक के खिलाब पूर्फ पुलिस कमिशनल परमबिर सिंग की आजिकव पर सुनवाई हुई परमबिर सिंग ने ग्रह मंत्री देशमुक पर हर महिने 100 करोड रुपे वसूली का आरोप लगाया है कोट इस मामले की बुद्वार को फिर से सुनवाई करेगी अररिया में पलासी की कवैया गाव में मंगलवार सुबा एकी घर में खेल रहे छे बच्चों की आग में जनले से मौत हो गई इनकी उम्र धाई से पात साल बताई जा रही है ये सब ही एक कमरे में मक्के के भुटे सेक रहे थे पास में ही मवेशिया का सूखा चारा रखा थे जिसमें चिंगारी से आग लगी और बच्चे उसमें गिर गए मुके मंत्री नितीश कुमार ने बहरा दुख जताया है उन्होंने मृतिकों के परीजनों को ततकाल चार चार लाग का अनुदान देने का निर्देश दिया है अभीनेता एजास खान को नर्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूर ने मंगलवार को हिरासत में लिया गंटे पूचताज के बाद उने गिरफतार कर लिया गया एजास कुछ दिनों से शूट के सिलसिले में राजस्तान में तेवास है उनके मुंबई लोटते ही, Ncb की टीम में उन्हें हिरासत में ले लिया पश्टिम मंगाल में दूसरे फेस की वोटिंग से पहले मुखे मंतरी मम्ता बेनोजी ने गौतर काड़ खेला उन्होंने मंगलवार को कहा कि शुनाब प्रचार करते वक्त मैं एक मंदर गही वहाँ पुजारी ने मुझसे मेरा गौतर पूछा मैंने उन्हें बताया कि मेरा माटी और मानोश है इस घटना के बाद मुझे त्रिपूरा के त्रिपूरेश्वरी मंदर का वाक्या याद आया वहाँ भी पुजारी ने मुझसे मेरा गौतर पूछा था और मैंने यही जवाब दिया था लिकिन मैं आज सभी को बता रही हूँ कि मेरा असल गौतर शांड कोरोना मरीजों के लिए रिजर्व रखने होंगे कोरोना के मरीजों को वाड वार रूम से बैड अलोट किये जाएंगे अस्पतालों को मरीज सीधे भरती करने से रोग दिया गया है मध्या प्रदेश के बिंट जिले में एक अजीब मामना सामने आया होली के दिन यानी 29 मार्च को बिंट जिले के चतुरवेदी नगर में तीन लोगों ने शराब ना मिलने पर सानिटाइजर की दो बोतले पीली इसकी कारण दो लोगों की मौत हो गई तो वहीं एकी हालत ग पत्तर होती जा रही है इन राज्यों के चलते पूरे देश के लिए खत्रा पैदा हो गया है और किसी को भी लापरवाही नहीं बत्रानी चाहिए कि इंद्रे स्वास अचीव राजिश भूशन ने कहा कि माराश्टों पंजाब, 36 गड़ और मद्र परदेश जैसे राज्यो वाले लोगों को कॉरिंटीन करने में धिलाई बरता रहे हैं। में 11 साल की बच्ची तमन्ना की घर्दन कट गई, घटना देश गाओ, चौकी की रोशईया फाटे के पास हुई, बस में बैठी बच्ची ने उल्टी करने के लिए खिड़की से बाहर घर्दन निकाली थी, इसी दौरान सामने से आ रहे ट्रक की चपेट में आने से उसका स कट गया, इससे मौके पर ही बच्चे की मौत हो गई, खबरों का सिंसिला जारी रहेगा, जैहिन!